आज बताना जारे हूं कश्मीरी खौरमा कश्मीरी खौरमा बहुत मज़ेता इसके लिए मैं लिए हूं 1.5 kg चिकन और इसको वाश करके लख लिए इसको सबसे पहले एक मैरिनेशन करेंगे नम्मा कर लिम्मू से इसके लिए मैं दाले वन टेबल स्पन फुन नम्मा और ये दो मिडियम साइस के लेम चलिए इसको ढपके इसको मैरिनेशन के लिए 15 मिट छोड़ देंगे और जो सेकेंड प्रोसिजर है वो करने तक सारा ये मैरिनेशन हो जाता चिकन इसको सैट में रख देंगे चलिए इसके लिए मैं लिए हूं इसके लिए मैं लिए हूं 50 ग्राम भादम और हाफ टी इस्पुन काली मिर्ची और बड़े लिची चार और साथ से आठ सूखी मिर्ची छे से साथ लॉम और इस सारे चीजों को हलक असा रोज करके पेस्ट बना के रख लेंगे और इसके लिए लिए हूं दो बड़ी सैस के प्यास को कट कर ली और दही है आदा किलो जाफरान दो चोटी गरम पाने में भीगा के रख ली वन अंड़ाफ टी इस्पुन दाल मर्ची टू टेबल इस्पुन है अध्रकलसन और ये सव ग्राम है मलाई मलाई घर में रहती अ आदम और ये एक इंच का मोटा अध्रक का तुकड़ा इसको जूलियन शकल में कट कर लेंगे और ये टू टेबल स्पुन है धनिया साबे और धनिया को और ये सारे मसानों को एक जगा करके रोश्च कर लेंगे पैन गराव हो गया अब इसमें खड़े मसाले दाले लेंगे और के इसको हलके से रोश्च कर लेंगे अब एक में खुला वर्तन लेली आपको अच्छा समझ में ने के लिए अब इसमें दालें ओयल अब इसमें दालेंगे प्याद प्यास पर्च गोल्डे मॉर्ण होने तक प्रई करेंगे तरह अब इसमें मेरी ने ठोटे 15 में ठोच चुके है इसमें मार्नामक और लेमन का जूस दाले थे अब दहीं दालेंगे अब इसमें मिर्ची भीजा लेंगे प्यास अब गोल्डन ब्राउन होने दालेंगे अब इसमें दालेंगे टू टेबलिस्पन फुल अद्रक रखेंगे कच्छी समें गाने तक और गोल्डन ब्राउन होने तक इसके प्राइ कर लेंगे अब इसमें दाले चलेगे और इसमें अच्छी से खुश्बा आना चुडगे अब इसमें चिकन दान्ना चिकन दानने के बाद इसको 5-10 मिट के खरीब तेज फिलेम पे बीच-बीच में मिलाते हैं पकाएंगे अब कंटिन्यू मिलाने के जरूरत नहीं है जब यह बॉयल शुरू होता उसमें पकना शुरू होता जब बीच-बीच पे एकस दोर मिलाएंगे और 10 मिट तेज फिलेम पे इसको इसी तरह से पकाएंगे और कश्मीरी रेसिपिस जो है फीके रहते हैं अब यहाँ पर हमको आदत नहीं है फीके खाने की थोड़ा सा मैं इसको हल्पा से स्पाइसी करके पना लिए आप अपने हिसाब से दाल शेक्ति नमक मुर्ची तेज फि बीड बीच में 12 मिदाते से पका नहीं है और फिलेमन को अब धिमा कर देंगे लें को धीमा करके 22 को ढौँज़ा निकीशिपि में 15 मिट के लिए छोड़ देंगे ऐन 15 मिट चिकन नहीं कर ला तो और 15 बढ़ा बढ़ा लेंब चलि जले 15 मिट के लिए मैं इसको ढुख ऻार 15 मिट के लिए में इसको ढापती थी 15 मिट हो गए और चिकन को चट कर लेंगे चिकन तकरीबन लग चुका है थोड़ा सा 10 बर्सन बाखिए फिलम को तेस करके यह जो पेस्ट करके मसाले रखे थे वो मिला देगे और जो मलई रखे थे मलई डाल देगर षेके फिलम को में तेज पोप होते और पानी में इसमें जरावी ने सिल्ड़ी ड़ियो का और चिकन का पानी छोड़ा इसलिए ने इसलिए पानी दीम्हाना सुखना है जल्दी अगर धीम को त्रही थेजत चिकन 5 ज्याill्स जल्दी और जो जाफरन गरम पाने में जो घुला के रख ली थी ये भी दाल लाएंगे और नमक कटेस चख के कम है तो डाल सकते हैं अब इसको ढाब देके 10 निट के लिए तेज फिलेम पर छोड़ देंगे और बीच में एक सुदोबार चेक करेंगे 10 निट के लिए में तेज फिलेम पर रखिए और इसी कंसिस्टन से कम सेखम इतनी रहना फोर में की इसमें रोटे के वे साथ खाचकते हैं और उचामादे साथ भी और चाला ड्राइन है रहता है ये पतला है रहता चिकन को मैं चेक कर लिए चिकन अच्छा से गल गया अब इसको 5-7 मिंट धीमे पर रखिए और थोड़ा सा ग्याफ रखिए पूरा कवर ने करेंगे हलका सा इसमें ग्याफ रखिए पांच से 7 मिंट तर मैं इसको धीमे फिलम पर छोड़ दी और माशाला बहुत अच्छा और सकते किते साको बाध रखिए और बहुत अच्छा बना और माशाला बहुत अच्छा बना और चेक खुष्बह सारे घर में महें के अ श्रुष्पन मा ना इसमे में कोट्पी हमिर पुदि न दाली ना कुभ आखिए हockey माशा कौत मज़दार है इसको आप नान की रोटी क साथ पराटों के साथ सर्फ कर सकते या काजु रईस के साथ बगारे खाने के साथ इसका फ्लेवर बहुत माशाला बहुत अच्छा है अथंटिक रसीप है यह बिलकुन और बहुत मज़ेदार है और इसको आप डिश में निकालेंगे आप इसको एक खास मोखाम पर बना सकते ह चलिए इसको अपर अंगारनी शिंगली मैं थोड़े से किश्मिश रखी और कटी भी बादम और थोड़े साथ रख्ये जूइले इससे अच्छा फ्लेवरा था माशाला बहुत मज़ेदार बना बहुत जितने इसकी तारिफ करें माशाला कम है बहुत मज़ेदार है एक पिल्कुल अथन्टिक रेसिपी है हम तकरीपन जो सेम खाते उससे बोर हो जाते कुछ नया ट्राइए करने के लिए चाहते और इसमें कुछ ज्यादा इंग्रिटि करें मेरी कशमीरी खुर्मी करें मुकमन हो चाहिए आपको पसंदो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए शुक्रिया आ